दोस्तो समय समी स्वी के जिवन में घ마, और सभी के जिवन में उतार चड़ा होता। लेकिन काम्याव वोई हो पाता है जो आपने कारिक परति लगातार पडियास करता है। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि आप एक नॉर्माल इंसान से सक्सेस इंसान कैसे बन सकते हूं मैं आपसे पांच ऐसे टीप्स सेर कने वाला जिसे अपलाई करके आप अपने जीवन एंस सक्सेस को एचीव कर सकते हूं So without time wasting चले करते वीडियो के श्टा Number one point keep patience दोस्तों दुनिया में धेरे के बिना कुछ भी पाना असंभाव और एक सक्सेसफुल इंसान में हमेशा पैसेंज होती और वो कभी नहीं सोचता की हमें सफलता नहीं मिले वो बस लगातार काम करते रहता Number two point at right time at right choice दोस्तों सक्सेसफुल इंसान हमेशा सही समय पर सही नहीं नहीं रेता और यहीं सोच उसे नॉर्मल इंसान से सक्सेसफुल इंसान बना देता क्योंकि जो इंसान सही समय पर सही नहीं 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 ले पाता है वो जीवन में कभी भी सपन नहीं हो पाता है अब बढ़ते अगला point की हो, third point है की do best, आप अपने तरफ से हमेशा best देने की कोशिस कर, क्योंकि एक successful इंसान तब तक नहीं रूपता, जब तक क्यों उसे सफलता नहीं हो जाती है, अब बढ़ते fourth point की हो, comfort zone से बहार निकन, दोस्तों आपने कभी ध्यान दिया, चिनिया कभी भी comfort zone में नहीं रहती है, चाहे कैसी भी हालात, वो अपने भोजन के लिए, तिनका तिनका उठाने के लिए पहुची जाती है, ठीक इसी process को अपने जीवन में हमें apply करने चाहिए, क्योंकि हम comfort zone में राके कुछ भी उखाड़ा नहीं सकते, for example हम लोग कई पर करके comfort zone के और हम उसी comfort zone में फांसे रहते हैं, इसलिए आप comfort zone से हमेशा बाहर रहें, क्योंकि मेहनत और त्याग के बिना इस दुनिया में कुछ भी हासिल करना संभावें, और आप परते fifth और last point के हो, और इस point को अपने जीवन में आपको जरूरे apply करने चाहिए, thinking positive, आप हमेशा सकरा सकरात्मक सोचे, क्योंकि किसी ने कमाल की बात कही है, जो दूसरों के बारे में कभी सकरात्मक सोच नहीं सकता, वो खुद पर कैसे सकरात्मक सोच को apply कर सकता, और इस video के अंपे सिप इतना ही करना चाहूंगा कि, आये हो निभाने जब किरादार जमी पर कुछ ऐसा कर चलो क जमाना मिसाल कमजोर लोग अपना बदला लड़ कर लेते हैं, जबकि बुद्धिमान लोग अपना बदला अपमान करने वालों से जादा कामियाब हो कर लेते हैं, केवल परियास करने से इंसान सफन नहीं होता, सफन होने के लिए इंसान को परियास के साथ जित भी करनी परकर के motivation की notification आप तक जल से जल कोई सेगे मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में एक नई जोसो जुनून के साथ तब तक के लिए आप जूड़े रहे हैं motivation एक कुमाल के साथ जाहिंद बंदमात्रा थांक्स पर वाचिंग इस वीडियो